हेलो एवरिवन, मैं शचिकान चोहान आज हम लोग एक नए सब्जेक्ट और एक नए टॉपिक के साथ वीडियो की सुरुआत करेंगे आज हमारा नया जो सब्जेक्ट है वो भारती सम्विधान है और भारती सम्विधान में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे भारत का सम्विधानिक विकास के इतिहास के बारे में भारत के सम्विधान का निर्माड और क्रमिक प्रक्रिया क्या रही इसमें क्या-क्या चीजे बदला हुई किन चीजों के अधार पर नई चीजों की सुरुआत हुई और उनका संकलित रूप भारतिय सम्विधान की रूप में कैसे सामने प्रस्तुत हुआ इसके बारे में हम लोग विश्रित अध्यान करेंगे इस वीडियो के जरीए और यहां से बहुत सारे questions इक्जामें पूछे जाते हैं तो सबसे पहले तो basic चीज़े आपकी अच्छी होनी चाहिए जैसे एक मजबूत इमारत के लिए मजबूत निव की जरूत होती है उसी तरीके से भारतिय सम्विधान को जानने से पहले उसके सम्विधानिक प्रक्रियाओं के बारे में समझेंगे कि कैसे भारत के सम्विधान का निर्बान हुआ और हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करना और बेल आइकन को हीट करना ना भूले जिससे आपको वीडियो हमेशा अपडेट मिलती रहे और हमारे इस चनल का नाम पहले जो इस्टेडिक कीफर सक्सेस गुआ करता था अब जी एस पाईशाशी का अंसर कर दिया गया है तो चलते हैं सबसे पहले हम लोग वीडियो की सुरुवात करते हैं अगर बात करें तो भारतीय समوت्धानिक विकास की अगर बात की जाए तो इसकी सुरुवात जो होती है वो विष्ट इंडिया कमपनी की अस्थापना से लेकर भारत में समوت्धान लागू होने तक की एक क्रमिक एक शंकलित प्रक्रिया रही है जिसके अधार पर आज हम एक पूर्ण विश्यो के सबसे बड़े सम्मिधान की बात करते हैं इस सम्मिधान के निर्माण की अगर प्रक्रिया की बात की जाए तो बहुत सारे प्रक्रियाएं इसके दोरान देखी गई इसकी सुरुआत तब मानी जाती है जब 1600 ISB में एक चार्टर आया था यानि राजलिक आया था जिसको 1600 ISB का चार्टर या राजलिक भी कहते हैं इसके तहट 31 दिसंबर 1600 को ब्रिटेन की महरानी एलिजाबेत प्रथम ने इस्ट इंडिया कमपनी की अस्थापना की और इसे पुर्वी देशों में 15 वर्षों तक ब्यापार करने का अधिकार प्रत्तर प्रदान किया जिसे हम 1600 का चार्टर अधिनियम कहते हैं और यहीं से समिधानिक प्रग्रिया की सुरुआत हुई जब भारत में इस्ट इंडिया कमपनी का आगमन हुआ एक राजलेक यानि एक चार्टर के जरिए 1600 इसबी के द्वारा अगर हम बात करें तो आप जो तस्बीर देख रहे हैं महरानी एलिजाबेट प्रतम हैं जीनोंने 1600 इसबी का राजलेक चार्टर प्रदान किया था जिसके अधार पर इस्ट इंडिया कमपनी की अस्थापना हुई थी यहाँ पर एक क्वेशिन इंपोर्डेंट है कि इस्ट इंडिया कमपनी की अस्थापना कभ हुई थी तो इसका सही आंसर है 31 दिसंबर 1600 को तो यह याद रखिएगा इस चार्टर की बात करें तो इस चार्टर के जरिए जो कमपनी के अंतरगत जो परिशत बना था उस परिशत में एक गवर्नर और 24 अन्य सदसी हुआ करते थे जो कमपनी को आपरेट करते थे कमपनी को काजलेक के जरिये भारत में जब ब्रिटिस गवर्मेंट का जब वर्चस्व यानि प्रसासन एक भेता तरीके से होने लगा और भारत के मुख्य रूप से तीन छेत्रों को एक प्रेजिदेंसी के तोर पे डिवाइड कर दिया गया था तो भारत में तीन प्रेजिदेंसी और बंबई प्रेजिदेंसी ये है आपके सामने तस्बीर और मदरास प्रेजिदेंसी को फोर्ट सेंट जोर्ज भी कहा जाता था इस 1726 के राजलेक के जरिये अगर बात की जाए तो विधी बनाने की शक्ति इन तीनों को प्राप्त हुई ये तीनों अलग अलग तरीके से ये अपना अपना विधी या कानून बना सकते थे अलग अलग प्रेजिदेंसी में ये अधिकार किसके जरिये प्राप्त हुआ 1726 के राजलेक के द्वारा या चार्टर के जरिये तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि 1600 के चार्टर से ब्रिटिश इस्टी इंडिय कंपनी की अस अस्थापना हुई और 1726 के राजलेक के जरिये प्रेजिदेंसीयों को अपना विधी या कानून बनाने का सत्ती प्रदान हुआ अब आगे बात करते हैं भारत में अंग्रेजी शाषन की अस्थापना के बाद दो बहुत इंपोर्टेंट जो युद रहे हैं वो निरायक युद रहे हैं भारत में पूरी तरीके से अंग्रेजी शाषन की अस्थापना के लिए अगर पहला युद्ध की एगर बात करें जिसे हम प्लासी का युद्ध कहते हैं जो 23 जून 1757 को हुआ था और ये प्लासी का युद्ध जो हुआ था वो बंगाल के नाबाप सिराजु दौला और ब्रिटिस इष्ट इंडिय Α कंपणी के बीच हुआ था अगर British East India Company की अगर बात करें तो जिसका नेत्रितो सेना पती के तोर पे Robert Clive के द्वारा किया गया था जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई और ये विजय एक तरह से बंगाल विजय की रूप में आंसिक रूप से भारत में अंग्रेजों की अस्थापना मनी जाती है और फिर दूसरा जो निडायक युद्ध रहा बकसर का युद्ध जो 22 अक्टूबर 1764 को मंगाल के नवाब मीर कासिम और मुगल समराट शाह आलम दिदिय वर्सिस ब्रिटिस इस्टियन इंडिया कमपनी के बेच हुआ जिसका नेत्रित तो हेक्टर मुन्रो के द्वारा किया गया इसमें भी अंग्रेजों की जीत मली और ये जीत जो है भारती एतिहास में अंग्रेजों के लिए वास्ट्विक और अस्थाई प्रसासन की निव अस्थापित हुई ये दोनों युद्ध एक तरह से अंग्रेजी शाशन जो भारत में अस्थापित हुआ तो ये बहुत निडायक रहा और इसी अस्थाई प्रसासन की वज़े से यहाँ पे अंग्रेजों के द्वारा कानून लाए गया और वही कानून एक तरह से क्रमिक प्रक्रिया के तोर भारत के समयधान के निर्मार के अधार बने अगर हम इन युद्धों से कोश्चन सकर देखा जाए तो ये अगर प्लासी का युद्ध अगर देखा जाए तो तेज जुन 1757 को हुआ था रिवाइज कर ले इसको और किस के बीच हुआ था तो बंगाल के नवाब सिराजु द अगर हम बक्सर का युद्ध की अगर बात करें तो ये हुआ था 22 अक्तूबर 1764 को बहुत इंपोर्टेंट ये है याद रखिएगा 22 अक्तूबर 1764 को और बंगाल के नवाब के बीच किस के किस के बीच हुआ था मेर कासीम और मुगल समराथ सहालम दिदी एक साइड से और बिर्टिस इस्टेंड कंपनी का नित्रत तो हेक्टर मुन्रो कर रहे थे ठीक है तो ये प्लासी की युद्ध से सम्मंधित और बक्सर की युद्ध से सम्मंधित बाते रही और इसका हम जिक्रीस ली कर रहे हैं क्यूंकि इस इन दोनों युद्ध के कारण ही भारत में बिए ने कानून लाए गये और यही कानून अधार बने भारत के सम्मेधान के निर्मान के लिए और एक तरह से जो हम आज Indian पॉलिटी पढ़ रहा हैं जो तोपिक है वो एक तरह से Indianちは का भी पार्ट होता है और history का भी पार्ट होता है भारत का सम्मेधानिक विकास की अगर बा करते हैं ये दो पार्ट में इस लिडिवाइट करते हैं कि हम को मालूम है कि एक वर्स ऐसा था एक साल ऐसा था ठारा सो संतावन जिसमें भारत में पहली राश्य करांती शुरुवात हुई थी जिसे हम सैनिक विद्रो के नाम से भी जानते हैं ऐठार सोसंतावन के पहले जो ब्रिटीस इश्चेंडय कमपनि रवा करती थी वो 1773 से लेकर 1853 तक जितने भी अधिनियम लाए वो ब्रिटीस इश्चेंडय कमपनि के द्वारा बनाए गे नियम थे और 1867 के बिद्रों के बाद British Crown यानि महरानी ने भारत के प्रसासन को अपने हाथ मे ले लिया और 1858 से लेकर 1947 तक जो भी अधिनियम आए वो British ताज के अंतरगता है ये याद रखिएगा और 1867 के पहले जितने भी British Standard Company के अंतरगत अधिनियम पारित हुए उनमें एक खास बात ये है कि 1773 से लेकर 1853 तक जो भी अधिनियम आए उनके वर्सों का अंतर अधिनियम के वर्सों का अंतर 20 साल लाए 20-20 साल के अंतराल पे ये अधिनियम लाए गए क्योंकि British Standard के द्वारा इनको 20 साल तक के लिए कानूनी अधिकार प्राप्त होता था भारत में ब्यापारी अधिकार प्राप्त होता था भारत में ब्यापार करने के लिए एक यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि 1773 से लेकर 1793 के बीच कुछ अधिनियम में संसोधन किये गए जो तीन बार हुए जिसको हम Act of Settlement 1781 के नाम से भी जानते हैं PITS India Act 1784 के नाम से भी जानते हैं और 1786 का Act भी कहते हैं यह अधिनियम भी कहते हैं अगर हम बात करें तो यह आपको याद रखना होगा 58, 61, 73, 92, 09, 1935 तो इस तरीके से यह आपको अलग से याद करने पड़ेंगे अगर हम बता दें कि इसमें सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है 1878, 1909, 1919 और 1935 के जो अधिनियम हैं बहुत इंपोर्टेंट हैं इनको याद रखियेगा Regulating Act की अगर बात करें तो भारत में British East India Company के ताथ British East India Company के अंतरगत पारित अधिनियम में सबसे पहला अधिनियम और बहुत ही इंपोर्टेंट अधिनियम है Regulating Act 1773 Regulating Act 1773 की अगर बात करें तो ये जो एक्ट आया था वो समय जो ब्रिटेंग के प्रधान मंत्री थे उनका नाम था Lord North Lord North ने एक गुप्त समिधी बनाई यानि एक सिक्रेट कमिटी बनाई और उस सिक्रेट कमिटी के द्वारा ही Regulating Act को लाए गया 1773 में पहली बार भारत के लिए एक लिखी सम्विधान प्रस्तूत किया गया तो Regulating Act ये पहला एक्ट था जिसमें पहली बार लिखी सम्विधान प्रस्तूत किया गया था और तीसरा पॉइंट ये है कि इस एक्ट के माध्यम से बंगाल के गवर्नर को अंगरेजी छित्र का गवर्नर जनरल बना दिया गया यानि पहले गवर्नर हुआ करते थे लेकिन इस एक्ट के आने के बाद गवर्नर की अब जगह अब गवर्नर जनरल कर दिया गया और तीनों प्रेजिडेंसी के लिए एक गवर्नर जनरल तो यानि ये कलकत्ता प्रेजिडेंसी है ये बंबे प्रेजिडेंसी है ये मदरास प्रेजिडेंसी है तो हर में एक एक गवर्नर तो होंगे ही लेकिन इन तीनों के ऊपर एक गवर्नर जनरल एपॉइंट कर दिया गया तो इस तरीके से देखा जातों इन तीनों प्रेजिडे जनरल बहुत इंप्पर्डेंट है कभी कभी कोशिन पूस देता है कि बंगाल का प्रतन गवर्नर जनरल अगर पूछा जाय तो वारेंड हैस्टिंग ते बोर्ड अफड़र्टर्स की एक वर्स बढ़ा कर चार वर्स कर दी गई और बोर्ड अफड़र्टर्स की कुल सदस्य सं देखे और हर साल वन फोर सदस्या हवकाश गुनाट करते थे तो यानि हर साल छे नए सदस्यों की निव्कती होती थी ठीक है तो इस तरीके से इनको point wise देखा जाए तो regulating act में खास point यह है कि जी समय regulating act आया था तो उसमय बिटेंग के प्रधाम देतरी लॉर्ड नार्थ थे और इस regulating act के जरीए गवर्नर के post को गवर्नर जनरल बना दिया गया जो तीनों presidency के गवर्नर जनरल थे और प्रथम गवर् को एक वर्स से बढ़ा कर अब कितने वर्स कर दिया गया चार वर्स कर दिया गया और 24 सदस्यों हुआ करते थे board of directors में company के board of directors में जिसमें one fourth की नियूकती हर साल होती थी और अवकास भी ग्रहन करते थे अगला point अगर देखा जाए regulating act 1773 की ही बात करें तो सासन की समस्त सैनिक तथा सिविल शक्तियों का government general और उसके चार सदसे ही परिसत को सौप दिया गया जिसको हम Supreme Council of Bengal भी कहते हैं और government general को बहुमत के लिए निर्डायक मत प्राप्थ हुआ तो सबसे पहले तो बात करें कि जो सैनिक और सिविल सक्तियां है वो किस के पास चली गई गर्ण गवर्न general के आलवा कितने सदसे थे चार अब इनके बारे में अगर देखा जाए तो ये governor general है जो पर्थम governor general थे वारेन हैस्टिंग्स और इनके साथ जो चार सदसे थे ये थे सर फिलिप फ्रांसिस, सर जॉन क्लेवरिंग, जोर्ज मॉंसन और फोर्थ थे रिचर्ड बर्वेल अगर चहेता था, या Warren Hastings के बीच संबंध अच्छे थे, लेकिन इन तीन की अगर बात करें तो इन तीनों के संबंध Warren Hastings से अच्छे नहीं थे, खास तोरपे फिलिप फ्रांसिस से, फिर आगरी देखते है, Regulating Act 7073 से संबंदे, 73 के Act के जरिये 1774 में कलकत्ता में 4 सदसी एक सरवच नियाले की अस्थापना की गई जिसके मुखे नायदीस एलिजा इंपे थे तो याद रखिया गई ये एर भी याद रखिये गई और एलिजा इंपे और उस समय की जो सुप्रीम कोर्ट थी कलकत्ता की वो उसका आप तस्बीर यहाँ पे भी देख सकते हैं और यह बहुत इंपोर्टेंट है यहाँ से बहुत एक्जाम में कोशिन पुझे जाते हैं important है कि कलकत्ता की सुप्रिम कोर्ट की अस्थापना कब हुई थी तो इसका सही answer है 1774 में और कहां पे हुई थी कलकत्ता में कितने सदसे थे चार सदसे थे किस एक्ट के जरीए 1773 regulating act के जरीए और मुखे बड़ी घटना है जब नंद कुमार को फांसी के साजाती गई तो एलिजाय इमप और वाररें हेस्टिंग्स की साच इस बताई जाती है और इसे an justice किलिंग भी कहा जाता है यानि नयाय का नयाय की हत्या भी कही जाती है जब नंद कुमार ने वारें हेस्टिंस पे आरोप लगाया था घूस लेने का तो उसी बर्टि रूप के तोर पे बदला लेने के लिए वारें एक केस दायर किया था नंद कुमार पे जमिदार ब्रामर थे बेंगॉल के ही और इसी वज़े से वारेन हेश्टिंग्स पे इसलिए बृतें में वारेन हेश्टिंग्स पे महाभीयोग भी लगा गया था और किसी भी गवर्नर जनरल पे पहली बार महाभीयोग लगा था वो कौन थे वारेन हेश्टिंग्स लेकि सत्रों से तिहत्तर एक्ट के जरिये ही और कुछ मेंन पॉइंट्स को देख लिए जाए तो न्यायले के बिरुद्ध जो अभी हमने सुप्रीम कोड की बात किये न्यायले के बिरुद्ध अपील प्रिवी कॉंसील में होती थी तो ब्रिटेन में प्रिवी कॉंसील भी मनाई ग यानि कम्पनी के कर्मचारी भारस से व्यपार तभी कर सकते थे जब उनको लाइसेंस प्राप्त हो फिर ध्यान रहे कि चार्टर अधिनियम के बीच वर्सों में जो अंतर रहा है वो 20 वर्सों जो पहले ही बता चुका हूँ 1773 में 20 जोड़ेंगे तो 1793 में फिर 20 1813 20 फिर 1833 फिर 28 करेंगे फिर 1853 तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं इनके बीच जो हमने बताया कि 1773 और 1793 के बीच जो संसोधन के तोर पे कुछ सुधार किये गए उनमें से एक है Act of Settlement 1781 और Pits India Act 1784 और 1786 का अधिनियम तो 1793 को पढ़ने से पहले इन सुधारात्मक जो कानून लाए गये थे उनके बारे में भी देख लें तो सबसे पहले चलते हैं Act of Settlement 1781 के तरौँ तो Act of Settlement 1781 की अगर बात करें तो Regulating Act 1773 की कमियों को दूर करने के लिए Act of Settlement लाए गया जिसे संसोधित अधिनियम भी कहा जाता है तो जब कोई कानून आता है तो उसमें कुछ कमियां भी होती है तो उसको सुधार करने के लिए संसोधन भी किया जाता है तो उसी के रूप में 1773 के Act में सुधार लाने के लिए Act of Settlement भी लाए गया था इसका ना नहीं है Settlement तो यह कौन सी यहर में आया था 1781 में इस Act में कलकता की सरकार को बंगाल, बिहार, ओडिशा के लिए भी विधी बनाने का अधिकार मिल गया यानि जो 1773 में केवल अधिकार, रेगुलेटिंग एक्ट के जरिये मिला था वो केवल कलकता प्रेजिडेंसी के अंतरकत मामलो को सुना जाता था यानि विधी बनाने का अधिकार मिला था लेकिन एक्ट अफ सेटलमेंट में 1781 के तहट कलकता के साथ-साथ बंगाल, बिहार और उडिशा के लिए भी कानून या विधी बनाई जा सकती थी ये पावर दे दिया गया फिर सरोच नियाले के शक्ति को सीमित करते हुए राजस्व अधिकारिता को समाब्द कर दिया गया यानि राजस्व से संबंदित कोई भी मामला होता था वो सरोच नियाले के अधिन नहीं अब वो किसके अंतरगत चला गया था, गोर्नार जनरल के अधिन चला गया था, और फिर गोर्नार जनरल की परिस्ट को सरोच नयाले के अधिकारिता से मुख्त कर दिया γया, यानि कोई भी अगर कानून से समंधित, निर्मार से समंधित बात है तो वो सरोच नयाले से उनको परमिसन या अनुमती लेने की जरुत नहीं थी गवर्नर जनरल खुद वोड निधारित कर सकते थे कि क्या कानून में परिवर्तन करना चाहिए तो इस तरीके से आगे बढ़ते हैं फिर अगला जो एक्ट अफ सेटलमेंट के बाद फिर से एक नया बदलाव लाया गया पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के जरी है अगर हम पिट्स इंडिया एक्ट की अगर बात करें तो पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के पहले डंडाज एक्ट और फॉस एक्ट भी आने वाले थे लेकिन उसका विरोध हुआ था और उस विरोध के कारण ही फॉक्स और लॉड नर्थ को अपने पस से इस्टिपा देना पड़ता और सरकार गिरी थी और यह पहली बार हुआ था जब बरिटेन की सरकार भारत के प्रसासनिक निर्धारन या प्रसासन के कानून बनाने के तहट यह कोई सरकार गिरी हो अगर हम बात करें Pits India Act के बारे में तो इस Act के द्बारा दोहरे प्रसासन का प्रारम हुआ यानि company का सासन तो था ही अब समराट का भी इसमें अधिकार या प्रवेस हो चुका company की अगर बात करें तो company का सासन board of directors के जरिये की जाता था जिसमें बेपारिक मामलों के लिए अधिकार प्राप्ट था और इसमें total सदस्यों की संख्या 24 सदस्य थे अगर समराट के हस्तेचिप की बात करें तो समराट का भी समावेश होने के बाद एक निया बोर्ड बनाये गया जिसका नाम था बोर्ड अव कंट्रोल और ये केवल राजनितिक मामलों से सम्मद निनड़े लेने का काम करते थे और इसमें सदस्यों की संख्या छे हुआ करते थे गवर्णर जनरल की अगर बात करें तो गवर्णर जनरल प्रांतिय सरकारों को बरखास्त करने का अधिकार प्राप्त हो गया उनके अधिन जो भी प्रांतिय सरकारें थी उनके पदों पे नियुकती करना और उनको भरखास्त करने का भी अधिकार किसको मिल गया गवर्णर जनरल को यानि पावर धीरे धीरे गवर्णर जनरल की बढ़ती जा रही है भारत में अंग्रेज अधिकारियों की अबैद कारियों पर मुकदमा चलाने के लिए इंग्लैंड में एक कोट के अस्थापना की गई यानि अगर भारत में निरंकुस अगर अंग्रेज अधिकारी हैं या भ्रष्ट अधिकारी हैं तो उनको वह भी तो कानून का उलंगन करते होंगे तो उनके खिलाफ कारेवाई कहां होगी तो उसके लिए इंग्लैंड में यानि ब्रिटेन में एक कोट के अस्थापना की गई जो केवल अंग्रेज अधिकारियों के अवैदकारियों का निरिछन कर सकता था और उस पे मुकदमा चलाए जा सकता था कमपनी के करमचारियों को उपहार लेने पर प्रतिबंद लगा दिया गया यानि कमपनी के करमचारी कोई भी घूस उपहार का मतलब यहाँ पे घूस है उपहार लेने पर प्रतिबंद लगा दिया गया था फिर अगर हम बात करें गवर्नर जन्रल को युद्ध या संधी करने से पुर्व कंपणी के डारेक्टर से स्विक्रिती लेना अनिवारी कर दिया गया यानि गवर्नर जन्रल पे कंट्रोल को बढ़ाने के लिए नियंत्रल को बढ़ाने के लिए गवर्नर जनरल को कभी भी किसी से वियुद्ध करना हो या संधी करनी हो तो किस से अनुमती लेनी पड़ेगी डारेक्टर से अनुमती लेनी पड़ेगी कौन से डारेक्टर्स जो कमपणी के डारेक्टर्स हैं उनसे फिर 1786 का अधिनियम यानि Act of 1786 इसके अंतरगत देखा जाए तो गवर्नर जनरल को विशेश परिसितियों में अपने परिसत के निर्णे को निरस्त करने का अधिकार प्राप्त हुआ यानि अगर हम परिसत की बात करें जो चार सदस्य थे उसमें गवर्नर जनरल को उनकी बातों को निरस्त करने यानि एक निगलेट करने का भी अधिकार प्राप्त था और गवर्णर जनरल को परधान सेनापती की शक्तियां भी परधान की कर दे गए यानि भारत में जो सेनिक थे उनका परधान सेनापती किसको मना दिया गया गया गवर्णर जनरल को मना दिया गया और लॉर्ड करनवालिस भारत के ऐसे गवर्णर जनरल थे जो गवर्णर जनर कौन है तो लाड कौन वालीस है जो 1786 अधिनियम के तहट ये सेनापती का सक्ति प्राप्त हुआ किसको लाड करन वालीस को और लाड करन वालीस की अगर बात करें तो ये एक मात्र ऐसा गवर्णन जनरल है जिसकी कब्र भारत में उत्तर प्रदिश के गाजीपूर इसित है तो याद रखिएगा फिर 1793 के चार्टर एक्ट की बात करें तो इसमें कुछ खास पॉइंट नहीं है लेकिन जो इंपॉटेंट है वो हम बता द रहे हैं कि 1793 में जो चार्टर एक्ट आया था इस अधिनियम के माध्यम से नियंतरक मंडल यानि बोर्ड आफ कंट्रोल जो समरा किया दिन था कि सदस्यों तथा कर्म-चारियों का बयतन भारती राजस्व से देने की व्रवस्ता की गई यानि वो थे England में वो नियुक्ती जो की गई थी वो इंडिया के लिए की गई थी इसलिए जो भी उनकी salary या उनकी खर्च होते थे वो कहां से दिये जाते थे इंडिया से दिये जाते थे तो इसका मतलब कि वो थे England में लेकिन वो भारत के लिए काम करते थे तो उनकी salary भारत क कमाई से वहां पर दी जाती थी तो इसका मतलब समझ लेजी कि नियंत्रक मंडल सदस्य की करमचारियों की वेतन भारती राजस्व से देने की विवस्ता के गई थी तो यह पूछा जाए कि नियंत्रक मंडल के करमचारियों का वेतन भारती राजस्व से देने की विवस्ता कौ वो कम्पनी के अधिकार पत्र को 20 वर्सों के लिए बढ़ा दिया गया, यह हर 20 वर्स पे होता था, लेकिन जो अधिकार बढ़ाय गया, इसमें खास बात यह थी, कि कम्पनी को भारत के साथ ब्यपार करने के एक अधिकार को समाप्त कर दिया गया, परम्तु चीन, यहाँ पे चीन और चाय, चीनी मत समझेगा, चीन और चाय को छोड़कर सबी चीजों का एक अधिकार समाप्त कर दिया गया, केवल ब्रिटिस एष्ट इंडिय कम्पनी के पास केवल दो ही चीज अधिकार बचे थे, एक अधिकार बचा था, चीन में ब्यपार करने से सम्मन्दित और चाय के ब्यपार करने से सम्माते थे, जो अगले 20 वर्सों तक बना रहा है, और इन दोनों के अलावा, जो भी ब्यपार था, या जो भी बस्तूं का याद न रिया था, वो कोई भी ब्रिटेन का व्यक्ति कर सकता था, लाइसेंस लेकर, फिर अगला, भारतियों की सिच्छा पर परति वर्स एक लाख रुपे खर्च करने का प्रावधान किया गया, तो यह बहुत important question है कि एक लाख सिच्छा पर खर्च करने का प्रावधान की सेक्ट के जरिए किया गया, तो अगला भी बहुत important है, एसाई मिशनरियों को भारत में धर्प मुपरचार की अनुमती प एक आधिकार को छोड़कर 20 वर्सों के लिए कॉंसेक्ट के जरी हटा दिया गया तो 1813 के चार्टर एक्ट के जरी है फिर सिच्छा के लिए एक लाख प्रतिवर्स खर्च करने का प्रावधान कॉंसेक्ट के जरी है और इशाही मसनिर्यों को भारत में परचार की अनुमति प् कॉंसेक्ट के जरी है तो याद रखिएगा फिर अगला पॉइंट 1833 के चार्टर एक्ट की अगर बात करें तो इसके द्वारा कंपनी के ब्यापारिक अधिकार पूर्णतिया समाप्त कर दिया गया यानि पिछले हम 1813 के चार्टर एक्ट में बताया थे कि चीन और चाए को छोड़ कर सारे एकादिकार समाप्त कर दिया गया थे 20 वर्सों के लिए लेकिन यहाँ पे पॉइंट याद रखिएगा कि यह पूरी तरीके से यानि चीन और चाय यह भी अब समाप्त कर दिया गया यानि यहाँ पे अब चीन और चाय से भी एकादिकार समाप्त कर दिया ग तो यहां पर उन बस्तूओं का खेब लाने के लिए सभी को मान्यता दी गई थी कि सभी भारत के साथ ब्यपार कर सकते हैं केवल बिरिट इस टीन्डे कंपनी के पास ही अधिकार नहीं रहेगा सब के पास ही अधिकार रहेगा फिर दूसरा पॉइंट है बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया तो याद रखिएगा कि पहले जो गवर्नर जनरल थे वो बंगाल के गवर्नर जनरल हुआ करते थे लेकिन अब जो गवर्नर जनरल बनाये गए 1833 चार्टर एक के जरिये वो के गवर्णर जनरल कहलाने लगे और ये सबसे पहला भारत का गवर्णर जनरल कौन रहा लॉर्ड बिलियम बेंटिंग तो बंगाल का सबसे अंतिम गवर्णर जनरल लॉर्ड बिलियम बेंटिंग और भारत का प्रथम गवर्णर जनरल देखा जाए तो लॉर्ड बिलियम बें जिसे अधिनियम कहा जाता था यानि इसलिए भारत के लिए कानून मनाने का अधिकार मिला इसलिए गवर्नर जनरल किसके हुए भारत के हुए जिसे अधिनियम कहा जाता था परंतु नियंतरक मंडल के द्वारा इसे अस्कृत किया जा सकता था यानि गवर्नर जनरल पूरे भ ड्रोल के द्वारा इसे रिजेक्ट भी किया जा सकता था फिर बंबई और मदराज की परिशत को बीधी निर्माड की शक्तियों को वापस ले लिये गए यहीं सारा जो बीधी निर्माड या अधिनियम बनाने की शक्ति किसको दे दी गई भारत के गवर्नर जनरल को दे दी गई फिर विधिक परामर सेहतू गवर्नर जनरल की परिशत में विधी सदस्य के रूप में चौथे सदस्यों को सामिल किया गया पिट्स इंडिया एक्ट में चार सदस्य के घटा के तीन कर दिया गया लेकिन इट्स 1833 Charter Act में विधी सदस्य के तोर पे 3 प्लस विधी सदस्य तो 4 सदस्य हो गया और एक Governor General तो इस तरीके से विधिक परामर से तो Governor General परश्द में विधी सदस्य के रूप में 4 सदस्य को सामिल किया गया फिर Governor General को विधी आयोग गठित करने का प्रादिकार दिया गया और सबसे प्रतम आयोग के अध्यच लौड मैकाले को बनाए गया अब Governor General के अगर बात करें तो विधी आयोग गठित करने का अधिकार मिल गया यानि भारत में इस परसित्यों के अनुसार कैसे या किस प्रकार के कानून होने चाहिए उसके निर्माण के लिए विधी आयोग का गठन किया गया और सबसे पहला जो प्रतम विधी आयोग बनाए गया उसके अध्यच किसे बनाए गया लौड मैकाले को बनाए गया और ये चीज याद रखिए गया कि लौड मैकाले जो बने थे प्रतम विधी आयोग के सदस्य के तोर पे तो ये कोशन बहुत पुछे जाता है कि प्रतम विधी आयोग के सदस्य कौन थे तो लौड मैकाले थे और ये विधी आयोग बनाने का अधिकार किसके पास था गवर्नर जनरल के पास था भारत में 1847 बहुत इंपॉर्डेंट है ये हम बात कर रहे हैं 1833 के चार्टर एक्ट की ही बात कर रहे हैं और इसी एक्ट के जरिये भारत में 1843 में दास पर्था को समाप्त कर दिया गया और ये दास पर्था जो है ये पूछा जाता है कि दास पर्था को समाप्त कप किया गया तो 1843 में यानि 1843 में लेकिन किस Act के जरीए यह समाप्त किया गया तो याद रखिएगा 1833 के Charter अधिनियम या राजलेक के जरीए यह दो पॉइंट याद रखिएगा दास पर था कब समाप्त किया गया तो 1843 किस Act के जरीए तो Act of 1833 1833 अधिनियम की धारा 87 बहुत इंपोर्डेंट है 1833 के अधिनियम जो था उसमें एक धारा 87 थी कितहत कमपनी के अधिन पद धारन करने के लिए किसी व्यक्ति को धर्म, जन्म अस्थान, मूल वंस, रंग के अधार पर अयोग्य न ठाराए जाने का प्रवधान था यह नहीं कि आप किसी जन्म के अस्थान पर, धर्म के अधार पर या वंस के अधार पर, रंग के अधार पर आप किसी को अयोग्य ठाराए यह एक तरह से कानूनी तोर पे गलत चीज थी और इसका प्रवधान अठास 233 जन्म के कौन से सेक्षन में किया गया था, धारा 87 की सेक्ट के? 1833 तो यह दो पॉइंट बहुत इम्पोर्टनेंट है कि दास प्रता को समाप्त की सेक्ट के जरिये किया गया तो 1833 और जन्म अस्थान मूल वंस रंग के अधर पर अईगन ठरा जाने का धारा 87 की सक्ट में है 1833 फिर बाद में गवर्नर जनरूल की परिशत को राजस्व के संबंद में पूर अधिकार के साथ संपूर बजट तेयार करने का अधिकार दिया गया कौन सेक्ट के जरिए 1833 के जरिए अब जो ब्रिटिस इस्ट इंडिय कंपनी के अंतरगत आने वाला जो अंतिम चार्टर था 1853 तो इसके बारे में हम लोग देखेंगे 1853 का चार्टर या राजलेक इस अधिनियम के द्वारा विधाई कारियों को प्रसासनिक कारियों से प्रितक करने की ब्योस्ता की गई यानि विधान बनाने की अलग प्रक्रिया, अलग संस्ता और प्रसासनी कारियों को अलग कर दिया गया भारत में बिधी निर्माड है तू अलग से बारा सदस्यों की एक बिधान परिस्द की अस्थापना की गया और बिधान परिशन ने प्रांतों के प्रतिनिधियों को शामिल कर पहली बार छेत्रिय प्रतिनिधियों का सिधान्त लागो किया गया यानि पहली बार ऐसा इस एक्ट के जरिये चार्टर के जरिये हुआ जो आज का जो हमारा बिधान परिशन है वो एक तरह से सुरुवात यहां से हुई थी जिसमें सदस्य कितने थे बारत है और इसमें भारत के अलग अलग छेतरों से प्रतिनिदी चुन के आये थे जिसके अधार पर हम कह सकते हैं कि यहां पे छेतरिये प्रतिनिदितों का सिधात लागू हुआ पहली बार कौन से परिशत का काम बिधी बनाना था परंतु इसे अधिनियमित और वीटो करने का अधिकार गवर्नर जनरल के पास था यानि कानून तो बिधी बिधान परिशत के द्वारा बनाये जा सकता था लेकिन इसको मानना या अधिनियमित करना या ना मानना किसके उपर था गवर्नर जैसे आज की डेट में राश्पती हैं अगर कोई भी कानुत संसत द्वारा पास हो जाता है तो वो लागू किया जाया ना लागू किया जाया हस्ताचर किया जाया ना किया जाया ये गवणर जनरल के पास राइट था जो इसे आज की डेट में राश्पती के पास है कमपनी की कर्मचारियों की नियुकती के लिए नामजदगी की जगह पर परतियोंगी परिछाओं को अधार बनाया गया तो पहली बार, कमपेटीशन यानि परतियस्परधात्मक परिछाओं का जो प्राओधान है वो भारतिय सम्विधान के में कब प्रादुरहाँ हुआ अधार पर नौकरी लगती थी लेकिन अब सिफारिस या नामजदगी के अधार पर नहीं अब प्रतोगीता परिच्छाओं के अधार पर प्रवेस होने लगा नियुक्तियां होने लगी यह अधिकार का प्राप्त हुआ 1853 के चार्टर एक्ट के जरिए फिर निदेशक मंडल जो बोर्ड अब डारेक्टर्स थे उनके सदस्यों की संख्या को 24 से कम करके कितनी कर दीगे 18 कर दीगे यानि जो शुरू में 1600 में जो चार्टर बना था उसमें 24 सदस्य थे लेकिन 1853 में आके 24 सदस्यों की संख्या को घटा कर अठार कर दीगे फिर नेक्स्ट भारती विधी आयोग की रिपोर्ट पर विचार करने के लिए इंगलेंड में एक विधी आयोग का गठन किया गया यानि भारत में भी विधी आयोग था और इंगलेंड में भी एक विधी आयोग पुनरिच्छन के लिए यानि सुप्रवाइज करने के और उनसे सम्मधित जो भी बात देती वो हम लोग पढ़ चुके हैं अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में जो पार्ट टू होगा उसमें हम ब्रिटिस ताज के अंतरगत बने हुए कानून की बात करेंगे उनकी क्रमिक प्रक्रियाओं या उनके जो समयधानिक विकास हैं उससे स प्यार किया गया है अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं लाइक भी कर सकते हैं थैंक यू फर वाचिंग में चैनल थैंक यू